विपक्षी गठबंधन को लगा जोरदार झटका। कांग्रेस नेताओं के धोखे से बर्बाद हुई पार्टी। चुनाव से पहले नहीं थम रहा इस्तीफों का दौर। लगातार नेताओं के पार्टी छोड़ने का सिलसिला। नमस्कार, मैं हूँ साइमा और आप देख रहे हैं टर्निंग पॉइंट। लोकसभा चुनाव में पीएम मोदी की बनने जा रही हैट्रिक को देखते हुए विपक्ष के नेताओं में भगदड़ की स्थिति बनी हुई है। विपक्षियों ने इंडी अलायंस के नाम पर जो कुनबा जोड़ने की कोशिश की थी, वो लोकसभा चुनाव से पहले ही ताश के पत्तों की तरह ढह चुका है। बिहार में नीतीश कुमार की एनडीए गठबंधन में वापसी हो गई तो बंगाल में ममता ने कांग्रेस को टाटा बाय बाय बोल दिया। हालात ये हैं कि विपक्ष के कई नेताओं ने बीजेपी का दामन थाम लिया है और कुछ इस जुगाड़ में भी हैं कि जैसे तैसे एनडीए गठबंधन में शामिल हो जाएँ। पिछले कुछ दिनों से झारखंड से लेकर उत्तर प्रदेश और राजस्थान से एमपी तक भाजपा में शामिल होने के नेताओं में होड़ सी मची हुई है। इसको देखते हुए लोकसभा चुनाव से पहले ही इंडी अलायंस के नेताओं के होश फाख्ता हो रहे हैं। लोकसभा चुनाव के लिए अहमदाबाद पूर्व सीट से अपनी उम्मीदवारी वापस लेने के तीन दिनों के बाद ही अब कांग्रेस पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता और पूर्व सोशल मीडिया प्रमुख Rohan Gupta ने भी पार्टी के सभी पदों से इस्तीफा देकर कांग्रेस को झटका दे दिया। उन्होंने ये फैसला लेने के कुछ कारणों में पार्टी के कम्युनिकेशन से जुड़े एक वरिष्ठ नेता की तरफ से लगातार अपमान और चरित्र हनन का हवाला दिया। Rohan Gupta ने मल्लिकार्जुन खड़गे को लिखे लेटर में कहा है कि मैंने अपनी उम्मीदवारी वापस लेने का अपने जीवन का सबसे कठिन फैसला लिया। अब मैं कम्युनिकेशन विभाग से जुड़े नेता की तरफ से लगातार अपमान और चरित्र हनन के कारण पिछले पंद्रह सालों तक पार्टी की सेवा करने के बाद पार्टी छोड़ने का एक और सबसे कठिन निर्णय ले रहा हूं। इतना ही नहीं, Rohan Gupta ने आगे कहा है कि व्यक्तिगत संकट के बीच में मैंने पिछले तीन दिन अपने पिता के साथ बिताए जब वो गंभीर स्वास्थ्य स्थितियों से जूझ रहे थे, जिससे मुझे वास्तव में उनके दृष्टिकोण को समझने में मदद मिली। उन्होंने पिछले चालीस सालों से ही विश्वासघात की घटनाओं के बारे में बताया। उन घटनाओं के घाव अभी भी ठीक नहीं हुए हैं जिन्हें मैं उनके आंसुओं में देख कर आया हूं। वो नहीं चाहते हैं कि मुझे वही कीमत चुकानी पड़े जो पूरे परिवार ने देखी है। पिछले दो सालों में मैं मानसिक आघात से गुजरा हूं जो कम्युनिकेशन विभाग से जुड़े वरिष्ठ नेता की वजह से हुआ। आपको बता दें कि Rohan Gupta ने अठारह मार्च को अपने पिता की चिकित्सीय स्थितियों को कारण बताते हुए अहमदाबाद पूर्व सीट से हटने की घोषणा की थी। अपने लेटर में Rohan Gupta ने कहा कि टूटे हुए दिल से मैंने इस्तीफा देने का निर्णय लिया है जो बहुत कठिन है, लेकिन मेरे आत्मसम्मान की रक्षा के लिए आवश्यक है। अब मेरी नैतिकता मुझे पार्टी में बने रहने की इजाजत नहीं देती।
उन्हीं नेता ने अपने अहंकारी और असभ्य व्यवहार से पार्टी को भी नुकसान पहुंचाया है। अब मेरी नैतिकता मुझे पार्टी में रहने की इजाजत नहीं दे रही है। Rohan Gupta ने यह भी बताया कि वामपंथी मानसिकता के चलते उन नेता ने सनातन धर्म के अपमान पर पार्टी की चुप्पी सुनिश्चित की। ये एक ऐसा कृत्य था जिससे मुझे व्यक्तिगत रूप से बहुत आहत हुआ। उन्होंने ये भी बताया कि राष्ट्रीय टीवी पर सनातन धर्म के अपमान का विरोध करने से उन्हें जबरदस्ती रोका गया था। उनके मुताबिक इससे पार्टी की छवि और नेताओं के मनोबल को गंभीर नुकसान पहुंचा है। इस इस्तीफे पर Gujarat Congress के प्रवक्ता मनीष दोषी ने कहा है कि Rohan Gupta अपने व्यावसायिक हितों के लिए बीजेपी में जाना चाहते हैं। पार्टी को दिया गया उनका इस्तीफा स्क्रिप्टेड है। प्रवक्ता ने गुप्ता पर आरोप लगाते हुए कहा कि आप पार्टी में रहते हुए भी पार्टी को नुकसान पहुंचा रहे थे। आज आप जिस भाषा का इस्तेमाल कर रहे हैं उससे पता चलता है कि आप अपने नए आकाओं को उनके घर में प्रवेश करने से पहले खुश करना चाहते हैं। सीता और गीता के जुड़ने से भाजपा हुई और मजबूत। एनडीए गठबंधन कैसे दिनों दिन मजबूत होता जा रहा है, इसकी पड़ताल झारखंड से शुरू हो जाती है। यहां पर पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के घर में ही बड़ी सेंध लगी। झारखंड मुक्ति मोर्चा की पूर्व विधायक और हेमंत सोरेन की भाभी सीता सोरेन ने अपनी पार्टी से इस्तीफा देने के साथ ही भाजपा का दामन थाम लिया। उनके भाजपा खेमे में आने से पार्टी को इस राज्य में मजबूती मिलती हुई नजर आ रही है। विशेषकर हेमंत सोरेन आदिवासियों के जिस कथित उत्पीड़न के सहारे भाजपा पर आरोप लगाने की कोशिश कर रहे हैं, सीता सोरेन के बीजेपी में आने से जेएमएम का दाव हल्का पड़ गया है। पिछले लोकसभा चुनाव के दौरान भाजपा ने झारखंड की 14 में से 12 सीटों पर जीत हासिल की थी। पार्टी इस बार झारखंड में क्लीन स्वीप करने के मूड में है। काबिले जिक्र है कि सीता सोरेन के पति दुर्गा सोरेन झारखंड के बड़े नेताओं में गिने जाते थे। उनकी अगुवाई में ही झारखंड अलग राज्य बना था, लेकिन उनकी दुर्भाग्यपूर्ण मृत्यु के बाद जेएमएम की कमान हेमंत सोरेन के हाथों में आ गई। झारखंड मुक्ति मोर्चा के विधायक और पार्टी सुप्रीमो शिबू सोरेन की बड़ी बहू सीता सोरेन ने उन्हें और उनके परिवार को नजरअंदाज किए जाने का आरोप लगाते हुए पार्टी से इस्तीफा दे दिया। पार्टी सुप्रीमो और अपने ससुर शिबू सोरेन को लिखे इस्तीफे पत्र में सीता ने कहा कि उनके पति दुर्गा सोरेन के निधन के बाद पार्टी उन्हें और उनके परिवार को सहयोग मुहैया कराने में नाकाम रही। इससे बेहद दुखी होकर मैं झारखंड मुक्ति मोर्चा से खुद को अलग कर रही हूं। उन्होंने ये भी कहा कि मुझे मेरे और मेरे परिवार के खिलाफ रची जा रही एक साजिश का भी पता चला है। इस वजह से भी मेरे पास इस्तीफा देने के अलावा और कोई विकल्प नहीं बचा है। दरअसल हेमंत सोरेन शिबू सोरेन के तीन बेटों में दूसरे नंबर पर आते हैं। बड़े बेटे दुर्गा सोरेन का लगभग एक दशक पहले ही निधन हो चुका है। हेमंत सोरेन से पहले दुर्गा सोरेन की राजनीति में सक्रिय थे। हेमंत सोरेन को 31 जनवरी को मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा देने के बाद गिरफ्तार कर लिया गया था और इससे पहले पिछले महीने ही झारखंड प्रदेश कांग्रेस को भी एक बड़ा झटका लगा था। सिंहभूम से सांसद और झारखंड पूर्व सीएम मधु कोड़ा की पत्नी गीता कोड़ा कांग्रेस छोड़कर बीजेपी में शामिल हो गई।
बताया जा रहा है कि बीते कुछ दिनों से वो गठबंधन से नाराज चल रही थी और रांची में बीजेपी ऑफिस में प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने उनका पार्टी में स्वागत किया। इस दौरान नेता प्रतिपक्ष अमर बाउरी भी मौजूद रहे। गीता कोड़ा ने कहा कि कांग्रेस के पास कोई नीति नहीं है, कोई सोच नहीं है, पार्टी ने देश को गर्त में ले जाने का काम किया है। गीता कोड़ा ने सदस्यता ग्रहण करने के बाद कहा कि मैंने कांग्रेस को छोड़कर भाजपा की सदस्यता ली है, इसके पीछे का कारण सभी जानते हैं। कांग्रेस ने जिस तरह देश को गर्त में डाला है, कांग्रेस तुष्टिकरण की राजनीति करती आई है। कांग्रेस सभी को साथ लेकर चलने की बात करती है, लेकिन केवल एक ही परिवार साथ लेकर चल रही है। आउट। बाबूलाल मरांडी ने गीता कोड़ा का स्वागत करते हुए कहा कि गीता कोड़ा पहचान की मोहताज नहीं है। गीता कोड़ा दो बार विधायक रही हैं, सांसद बनी और काम कर रही हैं। वो कांग्रेस की कार्यकारी अध्यक्ष भी रही हैं। नरेंद्र मोदी के काम से प्रभावित होकर ही वो भाजपा में शामिल हुई हैं। गीता कोड़ा के योगदान से कोल्हान ही नहीं, पूरे झारखंड में भाजपा एक नई ताकत और नई ऊर्जा के साथ काम करेगी। अब झारखंड की 14 लोकसभा सीटें भाजपा के खाते में आएंगी। हम नरेंद्र मोदी के खाते में झारखंड की सभी सीटें देंगे। गीता कोड़ा आपको बता दें कि 2009 से 2019 तक दो बार विधायक रह चुकी हैं। वो पहली बार सिंहभूम लोकसभा सीट से सांसद चुनी गई। उन्होंने कहा कि मैं भाजपा के साथ जनता की सेवा करूंगी। पीएम मोदी के सपनों के भारत में जो भी मेरी भूमिका होगी उसे निभाऊंगी। लोकसभा चुनाव से पहले ही राजस्थान में भी भगदड़ मची हुई है। राजस्थान कांग्रेस के 30 बड़े नेता अपने समर्थकों के साथ हाल ही में बीजेपी में शामिल हो गए। लालचंद कटारिया के साथ ही गहलोत के करीबी राजेंद्र यादव, पूर्व सांसद खिलाड़ी लाल बैरवा, रिचपाल मिर्धा, विजयपाल मिर्धा, पूर्व निर्दलीय विधायक और गुजरात की पूर्व राज्यपाल कमला बेनीवाल के बेटे आलोक बेनीवाल, कांग्रेस सेवा दल के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष सुरेश चौधरी, पार्टी नेता रामपाल शर्मा, रिजू झुंझुनवाला और बाकी नेता भी भाजपा में शामिल हो गए। जयपुर में भाजपा मुख्यालय में आयोजित एक कार्यक्रम में मुख्यमंत्री भजन लाल शर्मा, भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष सीपी जोशी, केंद्रीय मंत्री भूपेंद्र यादव ने इन नेताओं का पार्टी में स्वागत किया। भाजपा का दामन थामने वाले लालचंद कटारिया और राजेंद्र यादव अशोक गहलोत के नेतृत्व वाली पूर्व कांग्रेस सरकार में मंत्री रहे थे। कटारिया पूर्व संयुक्त प्रगतिशील गठबंधन यूपीए सरकार में केंद्रीय राज्य मंत्री भी रहे थे। भाजपा में शामिल होने के बाद एक सभा को संबोधित करते हुए लालचंद कटारिया ने कहा कि वो अपनी अंतरात्मा की आवाज पर भाजपा में शामिल हुए हैं। इतना ही नहीं, उन्होंने ये भी कहा कि भाजपा किसानों, गरीबों और आम आदमी के दुख दर्द को समझती है। उन्होंने ये भी कहा कि ये मुख्यमंत्री भजन लाल शर्मा ही थे जिन्होंने पूर्वी राजस्थान नहर परियोजना ईआरसीपी के मुद्दे को सुलझाने का काम किया। दूसरी तरफ चुनाव अभियान में जुटी भाजपा ने इसी कड़ी में राजस्थान के मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा के नेतृत्व में पूर्व सीएम अशोक गहलोत गृहनगर जोधपुर में कांग्रेस में सेंध लगा दी। सीएम शर्मा की मौजूदगी में कांग्रेस के कई बड़े नेताओं ने भाजपा की सदस्यता ग्रहण कर ली, जिसमें कई पूर्व सीएम अशोक गहलोत और राजस्थान कांग्रेस के नंबर दो नेता कहे जाने वाले सचिन पायलट के करीबी भी शामिल है।
मध्य प्रदेश में भी नेताओं की कांग्रेस छोड़ने का सिलसिला थमता हुआ नजर नहीं आ रहा है। छिंदवाड़ा से लेकर सीएम कमलनाथ के करीबी और कांग्रेस प्रवक्ता सैयद जाफर के साथ ही अड़सठ से ज्यादा नेता भाजपा में शामिल हो गए। मुख्यमंत्री मोहन यादव, प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा ने अंगवस्त्र पहनाकर उन सभी का स्वागत किया। सीएम यादव ने कहा कि छिंदवाड़ा से कांग्रेस के प्रदेश प्रवक्ता सैयद जाफर के साथ ही कई कांग्रेस नेताओं और बसपा पदाधिकारियों ने पार्टी के विचारधारा और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की नीतियों से प्रभावित होकर पार्टी की सदस्यता को ग्रहण किया है। उन्होंने ये भी कहा कि मैं सभी को विश्वास दिलाता हूं कि जहां-जहां से कार्यकर्ताओं ने पार्टी ज्वाइन की है, वहां-वहां विकास के काम आपको बताने पर किए जाएंगे। कांग्रेस के प्रदेश प्रवक्ता सैयद जाफर पथरिया के वरिष्ठ कांग्रेस नेता दिनेश श्रीधर के साथ ही बाकी कार्यकर्ताओं ने भारतीय जनता पार्टी की विचारधारा और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के विकास कार्यों से प्रभावित होकर पार्टी की सदस्यता ग्रहण की। तो वहीं दूसरी तरफ उत्तर प्रदेश में भी डबल इंजन सरकार से प्रभावित होकर कई दलों के नेता भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो गए हैं। इसमें बसपा, सपा और कांग्रेस के कई नेताओं ने भाजपा का दामन थामा है। बीजेपी में शामिल नेताओं में दो पूर्व राज्य मंत्रियों के साथ ही छह पूर्व विधायक भी शामिल हैं। यानी कुल मिलाकर के लोकसभा चुनाव से पहले विपक्ष पूरी तरीके से बैकफुट पर नजर आ रहा है। चाहे वो कांग्रेस हो या फिर बाकी विपक्षी पार्टियां ही क्यों ना हो, उन सभी के नेता कहीं ना कहीं बीजेपी में जाना ज्यादा पसंद कर रहे हैं अपनी पार्टी में रहने की बजाय। आपका क्या मानना है हमें कमेंट करके जरूर बताइए। फिलहाल के लिए इतना ही, बाकी तमाम खबरों के लिए आप जुड़े रहिए capital TV के साथ। नमस्कार।